Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में जो आपका बिहार एसएससी थर्ड सीजीएल का 23 दिसंबर का इवनिंग शिफ्ट का एग्ज़ाम हो गया दोस्तों, तो 23 दिसंबर इवनिंग शिफ्ट में पूछे गए सभी क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सो गाइस, पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि बेलारूस की राजधानी क्या है। देखिए गाइस, बेलारूस की राजधानी है मिन्स्क। बात करें बेलारूस की मुद्रा की तो बेलारूस की मुद्रा है बेलारूसी रूबल। अफीम की संधि किसके बीच हुई थी? देखिए, पहला अफीम युद्ध नानकिन की संधि द्वारा समाप्त हुआ 1842 में ग्रेट ब्रिटेन और चीन के बीच इस पर हस्ताक्षर किए गए थे। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, अलीनगर की संधि किसके बीच हुआ था? 9 फरवरी सत्रह सौ सत्तावन को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के रॉबर्ट क्लाइव और बंगाल के नवाब मिर्जा मोहम्मद सिराजुद्दौला के बीच अलीनगर की संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, बीसीसीआई के चेयरमैन कौन है? तो गाइस बीसीसीआई के चेयरमैन रोजर बिन्नी, तो रोजर बिन्नी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अंडा का उत्पादन में भारत की रैंक क्या है? तो अंडा उत्पादन में भारत की रैंक है तीसरी। अंडा उत्पादन में विश्व में भारत का स्थान तीसरे नंबर पर है। भारत ने 2020-21 में एक सौ बाईस दशमलव ग्यारह बिलियन अंडे का उत्पादन किया था। पनामा की राजधानी क्या है? तो गाइस पनामा की राजधानी है पनामा सिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, सत्ताईसवां कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ पर हुआ था? तो सत्ताईसवां कांग्रेस का अधिवेशन बांकीपुर में हुआ था सन 1912 में। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, गरीबी हटाओ नारा किस पंचवर्षीय योजना में? तो गरीबी हटाओ नारा पांच वर्षीय, पांचवी पंचवर्षीय योजना में है। कपास उत्पादन में सबसे अधिक किस राज्य में है? कपास उत्पादन सबसे अधिक महाराष्ट्र में है, तो महाराष्ट्र आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रथम पानीपत का युद्ध किनके बीच, सॉरी पानी प्रथम पानीपत का जो युद्ध हुआ था ये किसने जीता था? देखिए प्रथम पानीपत का युद्ध 21 अप्रैल 1526 को हुआ था बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में, और बाबर इस युद्ध में विजयी हुआ था। सो गाइस अगला क्वेश्चन पूछा गया था, राष्ट्रपति का इम्पीचमेंट अनुच्छेद जो है किस अनुच्छेद में है? महाभियोग वो प्रक्रिया जिसका इस्तेमाल राष्ट्रपति और सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जजों को हटाने के लिए किया जाता है। इसका जिक्र संविधान के अनुच्छेद इकसठ, एक सौ चौबीस, चार, पाँच, दो सौ सत्रह और दो सौ अठारह में मिलता है। महाभियोग प्रस्ताव सिर्फ तब लाया जा सकता है जब संविधान का उल्लंघन, दुर्व्यवहार या अक्षमता साबित हो गए हो।
अगला क्वेश्चन पूछा गया था, खरोष्टी लिपि किसने शुरू किया? चीनी परंपरा के अनुसार इसका आविष्कार श्री खरोष्ट ने किया था। लिपि के नाम से विपत्ति चाहे जो हो, इसमें संदेह नहीं है कि इस देश में यह उत्तर पश्चिम से आई और कुछ काल तक अशोक के अतिरिक्त मात्र विदेशी राजकुलों द्वारा उनके ही प्रभाव के क्षेत्र में प्रयुक्त होकर उनके साथ ही समाप्त हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, कॉफ़ी उत्पादन में सबसे अग्रणी राज्य कौन सा है? भारत में कॉफ़ी का उत्पादन मुख्य रूप से दक्षिण भारतीय राज्यों के पहाड़ी क्षेत्रों में होता है। यहाँ कुल बयासी सौ टन कॉफ़ी का उत्पादन होता है, जिसमें से कर्नाटक राज्य में अधिकतम तिरपन प्रतिशत, केरल में अट्ठाईस प्रतिशत और तमिलनाडु में ग्यारह प्रतिशत उत्पादन होता है। विक्टोरिया द्वितीय का उत्तराधिकारी कौन था? मृत्यु और उत्तराधिकारी। उनके बेटे और उत्तराधिकारी एडवर्ड सप्तम उनके पति के घर सक्से कोबर्ग और गोथा के थे। अनुच्छेद पचहत्तर दो में क्या है? मंत्रियों के संबंध में अन्य प्रावधान। अनुच्छेद पचहत्तर। देखिए, पहला है प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा प्रधानमंत्री की सलाह पर की जाएगी। दूसरे में क्या है? मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करेगा। देवेंद्र झाझरिया को कौन सा पुरस्कार दिया गया? तो देवेंद्र झाझरिया को पद्म भूषण पुरस्कार जो है दिया गया है। कैग का कार्यकाल, किसी भी कैग प्रमुख का कार्यकाल छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की उम्र जो पहले होगा की अवधि के लिए राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। संस्था, केंद्र अथवा राज्य सरकार के अनुरोध पर किसी भी सरकारी विभाग की जांच कर सकती है। अनुच्छेद 148 के अनुसार भारत का एक नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक होगा। किप कहाँ की करेंसी है? कुवैती दिनार दुनिया की सबसे ताकतवर मुद्रा है। इस, इसका करेंसी कोड के डब्ल्यू डी है। आप इसका अंदाजा लगा सकते हैं कि एक कुवैती दिनार की वैल्यू आज के समय में तीन दशमलव छब्बीस अमेरिकी डॉलर यू एस डी है। अगर भारतीय मुद्रा में देखें तो एक कुवैती दिनार की वैल्यू दो सौ उनसठ दशमलव बावन रुपये के बराबर है। हाई कोर्ट की स्थापना कब हुई थी? तो हाई कोर्ट की स्थापना अठारह सौ बासठ ईस्वी में हुई थी। पंचायत का अध्यक्ष कौन होता है? तो पंचायत का अध्यक्ष सरपंच होता है। दूध, दुग्ध डेयरी सहकारिता की स्थापना बिहार में कब हुआ था? तो दुग्ध डेयरी सहकारिता की स्थापना बिहार में सन 2014 में हुई थी। अमृत प्रीतम का संबंध किससे है? अमृता प्रीतम उन्नीस सौ इक्यानवे से 2005 पंजाबी के सबसे लोकप्रिय लेखकों में से थी। पंजाब भारत के गुजरांवाला जिले में पैदा हुई अमृता प्रीतम को पंजाबी भाषा की पहली कवयित्री माना जाता है। उन्होंने कुल मिलाकर लगभग सौ पुस्तकें लिखी हैं, जिनमें से उनकी चर्चित आत्मकथा रसीदी टिकट भी शामिल है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि पीएम सुरक्षा बीमा योजना की उम्र सीमा, तो पीएम सुरक्षा बीमा की उम्र सीमा है अठारह से सत्तर वर्ष।
अगला क्वेश्चन, गांधी जी कौन सा आंदोलन चोरी चो, चोरी चौरा कांड में वापस ले लिया था? तो गांधी जी ने असहयोग आंदोलन जो है चौरी चौरा कांड में वापस ले लिया था। ब्रिक्स सम्मेलन 2022 कहाँ हुआ था? तो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 23 से 24 जून 2022 को चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग की अध्यक्षता में आयोजित चौदहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में वर्चुअल माध्यम से भारत की भागीदारी का नेतृत्व किया। दुग्ध उत्पादन में भारत का न, नंबर वन देश। दुग्ध उत्पादन के मामले में भारत दुनिया में शीर्ष स्थान पर है। आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2020 में वैश्विक स्तर पर सालाना 880 मिलियन टन से अधिक दूध का उत्पादन हुआ है, जिसमें से एक सौ चौरासी मिलियन टन से अधिक दूध का भारत में हुआ, जो कुल दूध उत्पादन का सबसे अधिक 22 फीसदी था। एचआईवी वायरस क्या होता है? एड्स एक वायरस के कारण होता है जिसे ह्यूमन इम्यूनोडिफिशिएंसी वायरस या एचआईवी कहा जाता है। एचआईवी सी डी फोर डी नामक कोशिका है जो शरीर से लड़ने वाली बीमारियों की मदद के करने के लिए महत्वपूर्ण विशिष्ट रक्त कोशिकाओं को नष्ट करके मानव शरीर को नुकसान पहुंचाती हैं। प्रधानमंत्री शपथ ग्रहण किस अनुच्छेद में? तो प्रधानमंत्री शपथ ग्रहण अनुच्छेद चौहत्तर में है। आनंद मठ कौन सी भाषा में लिखा गया? आनंद मठ बांग्ला भाषा का एक उपन्यास है जिसकी रचना बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने अठारह सौ बयासी में की थी। इस कृति का भारतीय स्वतंत्रता संग्राम और स्वतंत्रता के क्रांतिकारियों पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ा। भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम इसी उपन्यास से लिया गया है। छपते ही यह पुस्तक अपने कथानक के चलते पहले बंगाल और कालांतर से समूचे भारतीय भारतीय साहित्य व समाज पर छा गई। कम्फर्ट की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ तिरासी में। कौन सी समिति में केवल लोकसभा के सदस्य होते हैं? संसदीय समिति से तात्पर्य उस समिति से है जो सभा द्वारा नियुक्त या निर्वाचित की जाती है अथवा अध्यक्ष द्वारा नाम निर्देशित की जाती है और अध्यक्ष के निर्देशानुसार कार्य करती है तथा अपना प्रतिवेदन सभा को या अध्यक्ष को प्रस्तुत करती है और समिति का सचिवालय लोकसभा सचिवालय द्वारा उपलब्ध कराया जाता है। मद्रास में कौन सा महोत्सव मनाया जाता है? मद्रास संगीत अकादमी एवं मगर्जी महोत्सव। मगर्जी उत्सव का उद्भव 1927 में हुआ, जब इसे प्रथम बार मद्रास संगीत अकादमी की पहली वर्षगांठ मनाने के लिए मनाया गया था। शीघ्र ही इस अवधारणा को अन, कई अन्य संगठनों द्वारा भी चुना गया जो शहर के विभिन्न हिस्सों में कला उत्सवों के आयोजन हेतु उत्तरदायी थे। क्वेश्चन पूछा गया था, चीता किस राज्य में रखा गया? अफ्रीका अफ्रीका के नामीबिया से लेकर भारत के मध्य प्रदेश स्थित कूनो नेशनल पार्क तक चीतों के आने और उनके यहाँ शुरुआती दिनों में रहने की पूरी कहानी। चीतों के अफ्रीका से लाना कोई आसान काम नहीं था। सबसे पहले नामीबिया के अलग अलग इलाकों से तीन नर और पांच मादा चीताओं को खोजा गया। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।